दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, पर एससीओ समिट में इमरान खान से नहीं मिलेंगे प्रधानमंत्री narendra modi, Bharat और पाकिस्तान के बीच अभी कोई बातचीत संभव नहीं है। जी हाँ दोस्तों, विदेश मंत्रालय ने एससीओ समिट में Bharat और पाकिस्तान के द्विपक्षीय बातचीत की खबरों को सिरे से खारिज कर दिया है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रवीश कुमार ने कहा है कि एससीओ समिट के दौरान प्रधानमंत्री narendra modi और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान के बीच मुलाकात का कोई कार्यक्रम तय नहीं है। उन्होंने कहा है कि Bharat और पाकिस्तान के बीच अभी कोई वार्ता संभव नहीं है और न ही प्रधानमंत्री narendra modi समिट में इतर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान से मुलाकात करेंगे। आपको बता दें कि 13-14 जून को बिश्केक में एससीओ समिट होना है। इससे पहले अटकलें लगाई जा रही थी कि एससीओ शिखर सम्मेलन में इतर प्रधानमंत्री और उनके पाकिस्तानी समकक्ष इमरान खान के बीच द्विपक्षीय बैठक हो सकती है। इस सभी बातों को हवा उस समय मिली जब पाकिस्तान के विदेश सचिव और Bharat में उनके पूर्व उच्चायुक्त सोहेल मसूद Bharat आए थे। पाकिस्तान के विदेश सचिव सोहेल मसूद ने जिस तरीके के चुपचाप Bharat का दौरा किया है, उससे दोनों देशों के बीच एक बार फिर से बातचीत शुरू होने की अटकलें लगाई जा रही थी। इससे उम्मीद जताई जा रही थी कि अगले सप्ताह किर्गिस्तान के राजधानी बिश्केक में दोनों देशों के प्रधानमंत्री से मुलाकात करने का प्रयास किया जा रहा था, लेकिन अब यह मुलाकात नहीं हो पाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, जगन मोहन रेड्डी के बाद अब ममता बनर्जी के लिए चुनावी रणनीति बनाएंगे प्रशांत किशोर। जी हाँ दोस्तों, चुनावी राजनीतिकार प्रशांत किशोर अब आधिकारिक तौर पर पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के साथ काम करना शुरू कर देंगे। वह एक महीने के बाद ममता बनर्जी के लिए चुनावी रणनीति तैयार करने का काम करेंगे। इससे पहले प्रशांत किशोर आंध्र प्रदेश विधानसभा चुनाव में वाईएसआर कांग्रेस के लिए काम कर चुके थे। वाईएसआर कांग्रेस के मुखिया जगन मोहन रेड्डी ने जबरदस्त जीत हासिल की है। इसके प्रशांत किशोर ने अहम भूमिका निभाई है। प्रशांत किशोर जाने माने चुनावी राजनीतिकार हैं। वह प्रधानमंत्री narendra modi के लिए भी काम कर चुके हैं। आपको बता दें कि ममता बनर्जी के चुनावी रणनीतिकार और जेडीयू के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रशांत किशोर से उन्होंने मुलाकात कर ली है। लोकसभा चुनाव में बीजेपी को 18 सीट मिलने के बाद ममता बनर्जी को अपनी जमीन खिसकने की आशंका है, लिहाजा विधानसभा चुनाव के लिए वह कोई जोखिम मोल नहीं लेना चाहती है। कोलकाता में बैठक के बाद प्रशांत किशोर ने अपने उनके साथ काम करने का हामी भर दी है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, वाईएसआर जगन मोहन रेड्डी ने चंद्रबाबू नायडू सरकार के समय का फैसला पलटा, जांच करेगी सीबीआई। जी हाँ दोस्तों, आंध्र प्रदेश के वाईएस जगन मोहन रेड्डी सरकार ने राज्य की पिछली चंद्रबाबू नायडू सरकार की ओर से एक जारी विवादित सरकारी आदेश को निरस्त कर दिया है, जिसे राज्य के विभिन्न मामलों की जांच करने के लिए सीबीआई का रास्ता साफ हो गया है। 8 नवंबर 2018 को चंद्रबाबू नायडू सरकार ने एक सरकारी आदेश जारी कर सीबीआई को दी गई सामान्य सहमति वापस ले ली थी।
सीबीआई द्वारा राज्य के किसी मामले की जांच करने और छापा मारने के लिए सामान्य सहमति की जरूरत होती है। आपको बता दें कि सरकारी आदेश में कहा गया था कि दिल्ली विशेष पुलिस प्रतिष्ठान अधिनियम 1946 की धारा 6 के तहत दी गई शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए सरकार विशेष दिल्ली पुलिस प्रतिष्ठान के सभी सदस्यों को आंध्र प्रदेश राज्य के इस कानून के तहत शक्तियों तथा क्षेत्राधिकार के इस्तेमाल हेतु दी गई सामान्य सहमति वापस ले सकती है। आंध्र प्रदेश के तत्कालीन उप मुख्यमंत्री एन सी रप्पा ने कहा है कि देश की शीर्ष जांच एजेंसी के आला अधिकारियों के खिलाफ आरोप के कारण सहमति वापस ली गई है। इस विवादित आदेश के जरिए आंध्र प्रदेश सरकार के राज्य में भ्रष्टाचार निरोधी ब्यूरो के जरिए केंद्र सरकार के कर्मियों को भी खिलाफ भ्रष्टाचार की जांच करने की शुरू करने का आदेश दे दिया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, अजीम प्रेमजी विप्रो के कार्यकारी चेयरमैन पद से होंगे रिटायर, बेटे ऋषभ पंत संभालेंगे कंपनी का कमान। जी हां दोस्तों, सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में दिग्गज अजीम प्रेमजी विप्रो के कार्यकारी चेयरमैन पद से 30 जुलाई को रिटायर होंगे। कंपनी ने बयान में कहा है कि रिटायर्ड होने के बाद भी अजीम प्रेमजी बोर्ड के गैर कार्यकारी निर्देशक और संस्थापक चेयरमैन के रूप में अपनी भूमिका निभाते रहेंगे। उनके बेटे ऋषभ प्रेमजी, जो अभी कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और बोर्ड मेंबर हैं, कार्यकारी चेयरमैन पद का वो संभालेंगे। विप्रो ने अपने बयान के शीर्ष प्रबंधक में बदलाव की घोषणा करते हुए कहा है कि अजीम प्रेमजी भारतीय प्रौद्योगिकी उद्योग में अग्रदूतों में से एक और विप्रो लिमिटेड के संस्थापक कार्यकारी चेयरमैन के पद से 30 जुलाई 2019 को रिटायर होंगे। उन्होंने तिरपन सालों की अपनी इस बागडोर में कमान संभाली है। हालांकि वह बोर्ड के गैर कार्यकारी निर्देशक और संस्थापक चेयरमैन के रूप में अपनी जिम्मेदारी निभाते रहेंगे। कंपनी बोर्ड ने यह भी घोषणा किया है कि मुख्य कार्यकारी और कार्यकारी निर्देशक अबिदाली जेठ नीमचवाला को फिर से सीईओ और मुख्य प्रबंधक के रूप में नामित किया जाएगा। कंपनी ने कहा है कि प्रबंधक में यह बदलाव 31 जुलाई 2019 से प्रभावित होंगे और यह शेयर धारकों के लिए मंजूरी पर निर्भर करेगा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है अगस्ता वेस्टलैंड घोटाला, राजीव सक्सेना के विदेश जाने पर लगी रोक। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली उच्च न्यायालय ने अगस्ता वेस्टलैंड हेलीकॉप्टर घोटाले से जुड़े धन शोधन के मामले में बिचौलिए से गवाह बने राजीव सक्सेना को मिली विदेश यात्रा की अनुमानित को स्थगित कर दिया है। न्यायमूर्ति चंद्रशेखर की पीठ ने प्रवर्तक निदेशालय की अर्जी पर दिल्ली की एक अदालत के आदेश पर स्थगन लगा दिया है। उस निचली अदालत ने सक्सेना को इलाज के लिए यूरोप, ब्रिटेन और दुबई जाने की इजाजत दी थी। निचली अदालत ने इस आदेश के विरुद्ध ईडी उच्च न्यायालय के पहुंचा दी है। उच्च न्यायालय के केंद्र के वकील अजीम महाराजन और ईडी के वकील नीतीश राय की अर्जी पर सक्सेना को नोटिस दिया गया था और 10 जून तक जवाब मांगा गया है। आपको बता दें कि पीठ ने कहा है कि प्रतिवर्ती को नोटिस जारी किया गया है। इस बीच संबंधित आदेश के क्रियान्वयन पर अगली सुनवाई तक स्थगन किया गया है। आपको बता दें कि दुबई की दो कंपनियां यूएचवाई सक्सेना और मैट्रिक्स होल्डिंग के निर्देशक सक्सेना को छत्तीस सौ करोड़ रुपए के अगस्ता वेस्टलैंड घोटाले में ईडी द्वारा दायर आरोप पत्र में नामजद किया गया है। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, शिवसेना ने डिप्टी स्पीकर के साथ राज्यपाल और कैबिनेट में मांगी और जगह। जी हाँ दोस्तों, शिवसेना ने narendra modi सरकार के सामने नई चुनौती खड़ी कर दी है। शिवसेना ने लोकसभा में डिप्टी स्पीकर की कुर्सी मांगी है। इसके साथ ही शिवसेना राज्यपाल और केंद्र में एक और मंत्री पद की मांग भी की है। संसद के बजट सत्र के ठीक पहले शिवसेना ने बीजेपी के सामने ये मांग पेश करके एक नया पेच फांस दिया है। संसद का बजट 17 जून से शुरू हो रहा है और 19 जून को स्पीकर का चुनाव होना है। इसी बीच शिवसेना अध्यक्ष उद्धव ठाकरे अपने सांसदों समेत अयोध्या कूच करने का अपील भी कर दिया है। ये मांग उठकर के माना जा रहा है कि शिवसेना बीजेपी पर दबाव बना रही है। शिवसेना मोदी कैबिनेट में अहम मंत्रालय हासिल करने के चक्कर में है। शिवसेना ने कैबिनेट मंत्री अरविंद सावंत के पास हैवी इलेक्ट्रिक मिनिस्ट्री है। शिवसेना कोई अहम मंत्रालय हासिल करने के जुगाड़ में है। शिवसेना को मालूम है कि एनडीए का बड़ा घटक जनता दल यूनाइटेड मोदी सरकार में शामिल नहीं है। इस हालत में बीजेपी पर शिवसेना के दबाव का दाव चल रहा है। शिवसेना इस पेचीदाबाजी में महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में ज्यादा सीट मांगने के जमीन पर तैयार कर रहा है। आपको बता दें कि बीजेपी विधानसभा चुनाव में शिवसेना के सामने मिलकर के चुनाव लड़ने के लिए ऐलान के साथ 135 सीटें शिवसेना को और 135 सीटों पर बीजेपी खुद चुनाव लड़ने के लिए तैयार है और बची 18 सीटों में सहयोगी दलों को पेश करने की अपील कर सकती है। शिवसेना को यह फॉर्मूला पर ऐतराज है कि यही वजह है कि शिवसेना बीजेपी पर दबाव की राजनीति कर रही है। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे। दोस्तों 2024 तक हर घर में साफ पानी मोदी सरकार ने बनाया जल शक्ति मंत्रालय। जी हां दोस्तों, हर घर बिजली के पहुंच के बाद अब मोदी सरकार ने हर घर पीने के पानी की पहुंच पर काम कर रही है। इसके साथ ही हर घर में पीने का पानी मुहैया कराने के लिए सरकार ने जल शक्ति मंत्रालय का गठन कर दिया है। नया बना जल शक्ति मंत्रालय पहले के जल शक्ति मंत्रालय नदी विकास और गंगा पुनर्जीवन मंत्रालय की जगह लेगा। इस पानी का सर्वोत्तम इस्तेमाल सुनिश्चित करेगा कि साथ ही बीजेपी ने साल 2024 तक हर घर में स्वच्छ पीने का पानी पहुंचाने का लक्ष्य रखा है। वहीं इस मंत्रालय के जरिए नदियों को जोड़ने की योजना बनाई जाएगी। इसमें पेयजल के साथ सिंचाई की भी व्यवस्था बेहतर करने की बात कही गई है। आपको बता दें कि तमिलनाडु के रामनाथपुरम में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने वादा किया था कि अगर भारतीय जनता पार्टी सरकार में आती है तो, तो उसकी सरकार एक अलग जल शक्ति मंत्रालय बनाएगी। चुनाव से पहले किया गया वादा महत्वपूर्ण था क्योंकि तमिलनाडु का अपने पड़ोसी राज्यों केवल और केवल कर्नाटक के साथ नदी जल बांटने को लेकर के कई विवाद हैं। वहीं अब गजेंद्र सिंह शेखावत इस मंत्रालय को संभालेंगे। शेखावत पहले कृषि और विकास कल्याण राज्य मंत्री थे। वह राजस्थान से जोधपुर निर्वाचन क्षेत्र से दो बार लोकसभा सांसद भी रह चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, फ्रांस भारत की वायुसेना का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास जुलाई में रफाल उड़ाएंगे एयरफोर्स के पायलट। जी हाँ दोस्तों, भारतीय वायुसेना अगले महीने साल के सबसे बड़े युद्धाभ्यास में उतरेगी। इससे भारत और फ्रांस के लिए वायुसेना आसमानी युद्ध में अपनी महारत को आजमाएगी। इस युद्धाभ्यास की खास बात यह होगी कि इस साझा युद्धाभ्यास में भारतीय वायुसेना के अजेय माने जाने वाले सुखोई 30 लड़ाकू विमान का दमखम फ्रांसीसी वायुसेना का रफाल फाइटर के साथ आजमाया जाएगा। भारतीय वायुसेना के लिए यह सबसे अहम मौका होगा जब उसे अपने मौजूदा हथियार और भविष्य के हथियार दोनों के साथ परखने का मौका मिलेगा। फ्रांस और भारत ने साल उन्नीस में रणनीतिक समझौते के तौर पर हस्ताक्षर किए थे और तब से दोनों देशों की सेना साझा युद्धाभ्यास करती है। जुलाई के पहले सप्ताह में शुरू होने वाला गरुड़ छह युद्धाभ्यास दो हफ्ते तक चलेगा। इसके लिए भारतीय वायुसेना लगभग 10 सुखोई 30 फाइटर जेट्स के अलावा हवा में ही विमान में ईंधन भरने वाला टैंक I L अठहत्तर और I L छिहत्तर अवाक्स को लेकर के जा रही है। इस अभ्यास में वायुसेना के 150 से ज्यादा अधिकारी शामिल होंगे। गरुड़ युद्धाभ्यास की शुरुआत 2003 में ग्वालियर एयरबेस से हुई थी और इसके बाद कई बार ये अभ्यास Bharat और फ्रांस के बीच हो चुका है। आखिरी बार ये युद्धाभ्यास Bharat के जोधपुर एयरबेस में 2014 में हुआ था। इस अभ्यास में भारतीय वायुसेना को दुनिया की बेहतर वायुसेना मानी जाने वाली फ्रांस की वायुसेना के काम करने के ढंग और उपकरणों से सीखने का मौका मिलता है।